पूरे दस घंटे का सफर करने के बाद हम लोग पाँज गए हैं कattera railway station और यहां से अभी हम देखते हैं आगे हम भी पहली बार आए हैं तो देखते हैं कैसे हमें booking करनी है। और कैसे हमें hotel लेना है कैसे हमें यात्रा की टिकट लेनी हैं पर्ची लेनी हैं जो यात्रा की और यह सामने जो पाड़ी इसमें बरफ है और यात्रा इंग से सुलू होती है मेरी ख्याल से और सामने देखिए बरफ और टैम्प्रेचर है अभी यहां पर दस डिग्री और अब हमें यात्रा पर्ची मिल चुकी है इसके बाद हम अपनी यात्रा आरम करें है तो यात्रा पर्ची लेने के बाद अब हम लोग निकल रहे हैं यात्रा के लिए उससे पहले लेंगे होटल यहां पर है टेक्सी स्टेंड और यह हेलिकप्टर सेवाएं भी चालू है बज़ काल जाता है तो खाना है तो खाना होगा न यहां तो अब हम है जम्मो के कट्रामें और हलका पुलका नास्ता कट्राइब अबढ़ी अलगा दिया है छोले पुल्चे और सब्सक्राइब और सब्सक्राइब और यह हमारा ब्रेक्पास्स रेडी होगा है और नाने दोने के बाद हम लोग ब्रेक्पास्स करना और इसके बाद हम लोग चड़ेंगे चड़ेंगे तेंके जी रेडी हो क्या रहता है यह है चलते हैं और आगे चड़नी है हमें चड़ा ही 13 किलोमेटर के बाद हम लोग खेलेंगे बाद गंगा और अमार ले यह गाड़ी कि सब्सक्राइब करकी दिए मां में लोग चरा है और यह अधरा सुपर रहे हम लोग और आप याधरा सुपर रहे हम लोग तो और कुछ इस तरीकों का मोहल यहां पर अब हम चले गए हैं कट्रा की तरफ राष्ण देवी चल रहे हैं तो दोस्तों अब हो गई हमारी चड़ाई सुरू वैशनो देवी जीक ले माता वैशनो देवी सब की मनो कामना पूरी करें और हमें जल्दी से दर्सन मिलें अब हम लगे हैं लाइन में जहां पर हमारी आइडिस चेकोंगी उसके बाद हमें छोड़ा जाएगा और पर यह पूरी चड़ाई हैं और हमें वह आला अश्ट में पहुंचना हैं वह मंदिर हैं कि अधिक साथ ही लंबी लाइन में खड़े हैं आज हम और रस हैं सायद नए सान के वज़े से भी हो सकता है और हमारे पीछे भी बहुत ही लंबा रस और यह इतना लंबा जो क्यों है यह बाद लंगा तक है जो कि यहां से थोड़ा सा सो मिटर दूर है हमें उतना पैदल च चेकिंग खतम होने के बाद अब हम लोग आगे बढ़ रहे हैं माता बैशु देवी की तरफ कि यह दो में माना को राती है कर दो धर नहीं पेंवा प्रोफ हम दाइए प्रेव देव झाल, तो शेल, पुरआ भाइश सौना आखिया, एर पशने कजा है? जय! कुछ। कुछ देर चलने के बाद सबी को ठकान लगी और सबसे ज़्यादा ये थंगू और आईसमान को तो इनके लिए हमने निम्बू पानी बन्वाया और ये माता रानी के चरन पादू का मंदिर है यहां के दर्सन करने के बाद और यहां पर जो भंडारा लगा है हलवे का वो घ्रेंड करने के बाद ही हम आगे बढ़ेंगे ये सीडियों वाला रास्ता है जो लोग छोड़ा सौट कट जाना चाते हैं तो वो इन सीडियों का भी साहरा ले सकते हैं जल्दी उपर चड़ने के लिए ये तो काले बादल दिख रहे हैं कहीं बारिज तो नहीं आईगी प्रास कफंटी से आओंगे दिख रहे हैं कर दो कर दो बच्चों के साथ पूरा चलने के बाद अब हम यहां पहुचे हैं अर्द कुमारी छे गंटे का हमारा सफर रहा क्योंकि सबी लोग ठक भी रहे थे तो आराम आराम से हम लोग चले हैं और बहुत ही अच्छा यह सफर हो रहा है बहुत ही अच्छा अनुभाव है हमारे लिए बिना किसी दिक्कत परिसानी के बस हम लोग चलते ही जा रहे हैं तो अब हम लोग अर्द कुमारी पहुच गई हो और अर्द कुमारी में दर्शन करेंगे गूफा के अंदर जाएंगे को अच्छा इसा है आर अर्द कुमारी एकरेंगे लोग में परिस्च जा रुट किसी दिया अर्द के बाहर अचे सब्सक्रांगे अच्छा इसानी है और कुछ ऐसा है यहां का नजारा यहां के दर्सन करने के बाद ही हम लोग आगे बढ़ेंगे यहां से और वीडियो ज़्यादा लंबा होने की वज़े से मैं इस वीडियो को यहीं पर समाप्त कर रहा हूं इसी जगह से आगे बढ़ेंगे हम अपने दूसरे वीडियो में